नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Electron Academy में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे RCCB के बारे में। RCCB यानी रेसिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर, ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण डिवाइस है और इसका इस्तेमाल electrical shock से प्रोटेक्शन के लिए किया जाता है। यानी जब किसी व्यक्ति को बिजली का झटका लग रहा हो तो ऐसी परिस्थिति में RCCB इस चीज़ को सेंस कर सकती है और वो ट्रिप होकर उस व्यक्ति की जान भी बचा सकती है। तो मेनली हम कह सकते हैं कि एक RCCB अर्थ लीकेज करंट्स को डिटेक्ट करती है और ह्यूमन लाइफ प्रोटेक्शन के लिए इस्तेमाल में लाई जाती है। तो चलिए अब हम लोग RCCB की वर्किंग को समझ लेते हैं और जान लेते हैं कि RCCB कितने अलग-अलग टाइप्स में आती है। दोस्तों हम कई तरह के इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस और अप्लायंसेस का इस्तेमाल करते हैं, जैसे फ्रिज, टीवी, कूलर, एसी, और कई बार हमें इन डिवाइसेस से बिजली का झटका भी लग जाता है। और, और ऐसा क्यों होता है? ऐसा कई बार लीकेज की वजह से होता है। डिवाइस में कुछ इंसुलेशन का फेलियर हो गया है या इंसुलेशन पंचर हो जाए, तो ऐसी परिस्थिति में उस डिवाइस की पूरी आउटर बॉडी पे भी करंट आने लगता है। तो जैसा आप में से कई लोगों ने भी कूलर से तो झटका ज़रूर खाया होगा, यानी गर्मियों के सीज़न में जब हम कूलर का इस्तेमाल करते हैं तो कूलर की जो आउटर बॉडी होती है, तो जो पुराने मॉडल होते थे वो सारी कूलर की आउटर बॉडी मेटालिक होती थी। तो इस तरह के मेटालिक कूलर्स के जब हम कांटेक्ट में आते हैं और अगर इस कूलर का इंसुलेशन ख़राब है या इस कूलर में कुछ अर्थ लीकेज हो रहा है, तो ऐसी परिस्थिति में ये जो कूलर है ये आपके शरीर में बल्ब जगा सकता है, यानी आपको electrical shock दे सकता है और ये बहुत ही खतरनाक सिचुएशन है। तो हमें इस तरह के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट्स को अवॉइड करना चाहिए। क्यों? क्योंकि सिर्फ 30 मिली एम्पेयर करंट भी हमारे लिए खतरनाक हो सकता है। आप जानते हैं कि एक एम्पेयर में कितने मिली एम्पेयर होते हैं? 1000 मिली एम्पेयर। तो समझ सकते हैं आप एक एम्पेयर के मुकाबले 30 मिली एम्पेयर कितना छोटा सा करंट है। और ये जो 30 मिली एम्पेयर का छोटा सा करंट है, अगर इंसान के शरीर से पास हो जाए तो ये हमारे शरीर में बहुत घातक परिणाम ला सकता है। इसीलिए हमें हमेशा अपनी सुरक्षा का ध्यान देते हुए इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस से सेफ दूरी बनाए रखनी चाहिए और हमें अपनी जितनी भी इलेक्ट्रिकल इंस्टॉलेशंस है वहाँ पे अर्थ लीकेज प्रोटेक्शन का इस्तेमाल करना चाहिए। चलिए अब हम RCCB के वर्किंग प्रिंसिपल को समझ लेते हैं। दोस्तों एक RCCB का वर्किंग प्रिंसिपल काफ़ी सिंपल है। एक RCCB KCL लॉ पे काम करती है। KCL लॉ क्या है आप सभी जानते ही हैं कि KCL हमें ये बताता है, यानी किरचॉफ करंट लॉ हमें बताता है कि एक सर्किट में जो इनकमिंग करंट है ये किसके बराबर होता है? आउटगोइंग करंट के बराबर होता है, राइट। तो अगर हम एक सिंगल फेज सर्किट की बात करें तो एक सिंगल फेज सर्किट में फेज के वायर से आने वाला करंट किसके बराबर होगा? neutral के वायर से निकलने वाले करंट के बराबर होगा। ऐसा जब भी होगा तो इस कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं? इस कंडीशन को कहा जाता है बैलेंस्ड कंडीशन।
बैलेंस कंडीशन कह लीजिए या नॉर्मल कंडीशन कह लीजिए। और जब भी बैलेंस कंडीशन होगी या नॉर्मल कंडीशन होगी तो आपकी जो सर्किट है वो हेल्दी है, तो RCCB क्या करेगी, ट्रिप नहीं होगी। पर जब भी फेज और neutral का करंट बराबर नहीं होगा, यानी फेज से आने वाला करंट और neutral से निकलने वाला करंट बराबर नहीं होंगे, तो इस परिस्थिति को कहा जाएगा अनबैलेंस्ड कंडीशन। और इस परिस्थिति में जो आपकी RCCB है वो क्या हो जाएगी, इस परिस्थिति में आपकी RCCB ट्रिप हो जाएगी। तो RCCB सिंपली केसीएल लॉ को फॉलो करती है, वो फेज से आने वाले करंट और neutral से निकलने वाले करंट को मेजर करती है। तो सिंपल सी चीज़ ये है कि जो एक RCCB है वो केसीएल के प्रिंसिपल पर काम करती है। जब भी इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट बराबर होंगे तो वो बैलेंस कंडीशन होगी, वो बैलेंस कंडीशन होगी और RCCB ट्रिप नहीं करेगी। जब भी जब भी इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट बैलेंस नहीं, जब भी इनकमिंग करंट और आउटगोइंग करंट बराबर नहीं होंगे तो इस परिस्थिति को अनबैलेंस कंडीशन कहा जाएगा और ऐसी परिस्थिति में आपकी RCCB जो है वो ट्रिप हो जाएगी। तो चलिए अब हम लोग समझते हैं कि एक RCCB को पता कैसे चलता है कि बैलेंस कंडीशन है या अनबैलेंस कंडीशन है। देखिए, एक RCCB के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं, पहले उन पार्ट्स को हम लोग आइडेंटिफाई कर लेते हैं। सबसे पहला यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये एक सीटी है जो कि एक खास तरह की सीटी होता है जिसे हम लोग कहते हैं कोर बैलेंस करंट ट्रांसफार्मर। तो ये खास तरह की सीटी है जिसे कहा जाएगा कोर बैलेंस करंट ट्रांसफार्मर। दूसरा इसमें जो मेन डिवाइस होता है वो होता है इसका सेंसिंग रिले, राइट। अब आप देखिए कि यहाँ पे दो वायर है, तो एक वायर आपका फेज का वायर है, एक दूसरा वायर जो है वो neutral का वायर है, राइट। फेज में बहने वाले करंट को यहाँ पे नाम दिया गया है I1 और neutral से जो करंट बाहर निकल रहा है उसको हमने नाम दे दिया I2। आप उसको फेज करंट भी कह सकते हैं, राइट। तो फेज का जो करंट है वो I1 है और फेज के वायर को आप देखेंगे तो इस सीबीसीटी के कोर के ऊपर इस वायर को लपेटा गया है और यहाँ से ये जो वायर है वो लोड पे जा रहा है। ऐसे ही लोड का जो सेकंड वायर है वो लोड से निकला और वो कहाँ पे गया, वो neutral पे वापस कनेक्ट कर दिया गया है। तो नॉर्मल कंडीशन में क्या होगा, नॉर्मल कंडीशन में फेज से आने वाला करंट neutral से निकलने वाले करंट के बराबर होगा और ये नॉर्मल कंडीशन हमारी बैलेंस कंडीशन है और इस परिस्थिति में हमारी RCCB ट्रिप नहीं होती है। दोस्तों, बचपन में आप सभी ने एक लॉ पढ़ा होगा जिसे हम लोग थंब रूल के नाम से जानते हैं। तो थंब रूल हमें क्या बताता है कि अगर हम अपने सीधे हाथ का अंगूठा लें और अगर हमारे सीधे हाथ का अंगूठा जो है वो इलेक्ट्रिकल करंट के डायरेक्शन में हो, तो ये जो सीधे हाथ का अंगूठा अगर इलेक्ट्रिकल करंट के डायरेक्शन में हो तो हमारी जो फिंगर्स हैं वो क्या दिखाती हैं, वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन दिखाती हैं, राइट। हमारी जो फिंगर्स हैं वो क्या दिखाएंगी, मैग्नेटिक। अब इसी प्रिंसिपल का इस्तेमाल RCCB करती है। RCCB के अंदर जो सीबीसीटी है वो इसी राइट हैंड रूल को फॉलो करके पता कर पाती है कि कहीं पे कोई लीकेज करंट है या नहीं। जानते हैं कैसे? देखिए, ये जो फेज वाला करंट है, ये जो फेज का करंट है, इसके डायरेक्शन देखिए किस तरफ है, इसके डायरेक्शन डाउनवर्ड्स है, राइट। तो अगर हम यहाँ पे थंब रूल लगाएंगे तो हमें मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन कैसे मिलेगी? इस सर्किट में अगर हम लोग थंब रूल लगाएंगे और इस थंब की डायरेक्शन देखिए, अगर अपोजिट डायरेक्शन में हो तो जो आपका मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो कैसा बनेगा? क्लॉकवाइज बनेगा ऑब्वियसली, है ना। तो यहाँ पे आप अपने हाथ से ये चेक भी कर सकते हैं, अपने सीधे हाथ का अंगूठा लीजिए और अंगूठे की डायरेक्शन नीचे की तरफ कीजिए, तो जिस डायरेक्शन में आपकी फिंगर्स मूव कर रही हैं, जिस डायरेक्शन में जो बची हुई फिंगर्स हैं उसी डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, राइट। तो ये ये यहाँ पे आप थंब रूल खुद से लगा के देखिए। तो थंब रूल लगाने के बाद हम क्या बता सकते हैं कि फेस के वायर में जो बहने वाला करंट है उसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो किस डायरेक्शन में बनेगा? वो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है। ऑलराइट, अब आप देखिए कि सेम करंट जो फेस से जो करंट आया वही सेम करंट neutral के तार से भी बाहर जा रहा है। यहाँ पे देखिए I one जो है वो किसके बराबर है? आई टू के बराबर है, यानी फेस का जो करंट है वो neutral के करंट के बराबर है। इसको हम I one I to भी कह सकते हैं। तो neutral के वायर में भी जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो किस डायरेक्शन में बनेगा? neutral के वायर में जो करंट की डायरेक्शन है वो अपवर्ड्स है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो किस डायरेक्शन में बनेगा? वो ऑब्वियसली काउंटर क्लॉकवाइज यानी रिवर्स डायरेक्शन में बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक और मैग्नेटिक फील्ड बना। अब ये दोनों जो मैग्नेटिक फील्ड बने वो किसके अंदर से फ्लो करेंगे? इस कोर से फ्लो करेंगे। ये जो कोर है जिसके ऊपर हमने फेस का वायर और neutral का वायर को लपेटा है, तो मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा? वो कोर के अंदर से जाएगा। और आप जानते ही हैं कि जब, और जैसा कि हम देख सकते हैं कि ये जो फेस के वायर की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बना और neutral के वायर की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बना, ये दोनों बराबर हैं। इन दोनों का जो मैग्नीट्यूड है वो बराबर है। तो मैग्नेटिक फील्ड जो फेस के वायर ने बनाया और मैग्नेटिक फील्ड जो neutral के वायर ने बनाया, ये दोनों बराबर हैं, तो ये एक दूसरे को क्या कर देंगे? कैंसिल आउट कर देंगे। सिंपल सी बात है, दो ताकतें हैं वो बराबर ताकतें हैं और वो एक दूसरे के अपोजिट वर्क करेंगी तो वो एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगी। इसीलिए बैलेंस्ड कंडीशन में, नॉर्मल कंडीशन में जो आपके RCCB है वो हेल्दी रहते हैं, कोई भी ट्रिपिंग नहीं होती है, ठीक है। अब हम लोग अनबैलेंस्ड कंडीशन की बात करते हैं। अनबैलेंस्ड कंडीशन कौन सी थी? ये वाली कंडीशन थी, जब फेज और neutral का करंट बराबर नहीं होते हैं। इस सिचुएशन में क्या होता है, चलो इसे भी समझ लेते हैं। तो बैलेंस कंडीशन में तो ये हमें पता था कि फेस की वायर से जो मैग्नेटिक फील्ड बना वो किसके बराबर है? neutral के वायर से बहने वाले मैग्नेटिक फील्ड के। और ये ये दोनों को जो मैग्नेटिक फील्ड है अपोजिट डायरेक्शन में है, तो इसलिए एक दूसरे को इन दोनों ने कैंसिल आउट कर दिया। अब क्या हो जब हमारा जब हमारे जब हमारे सिस्टम में कुछ अर्थ लीकेज होता है तब क्या होता है? अर्थ लीकेज कैसे हो सकता है? हो सकता है कि ये जो फेस का वायर है ये कहीं इस लोड के आउटर बॉडी को टच कर रहा हो, यहाँ पे कहीं पे आउटर बॉडी पे टच कर रहा हो, राइट। और अगर आपने इस लोड को ग्राउंड कर रखा होगा तो ये जो फेस से बहने वाला करंट है, कुछ करंट अर्थ में लीकेज हो जाएगा। या फिर हो सकता है कि कोई होनहार कलाकार बालक आपके घर में हो और उस बालक ने इस फेस के वायर को आकर आके टच कर दिया। या कई बार एक्सीडेंटली बड़े लोग भी live wire को टच कर देते हैं। तो ऐसी परिस्थिति में भी क्या होता है कि हमारी बॉडी से कुछ करंट जो है वो कहाँ पे फ्लो करने लग जाता है, हमारी बॉडी से भी कुछ करंट कहाँ पे फ्लो करेगा, ग्राउंड में फ्लो करेगा। तो ऐसी दोनों ही परिस्थिति में कुछ अमाउंट ऑफ करंट ग्राउंड में फ्लो करने लग जाता है। तो चलिए अभी के लिए मान लेते हैं कि इस कंडीशन में जब यहाँ पे अर्थ लीकेज हो रहा है, यानी अर्थ में कुछ करंट फ्लो हो रहा है, इस परिस्थिति में जो आपका फेस के वायर से आने वाला करंट है इसकी वैल्यू है एक एम्पियर। तो लगभग एक एम्पियर करंट यहाँ इस वायर से आ रहा है, राइट। अब एक एम्पियर करंट यहाँ से आया और हमने ये माना, इस ड्राइंग को हटा देते हैं अभी के लिए, मान के चलते हैं कि हमारा जो करंट है वो ग्राउंड में लीक हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए फेस के वायर से हमने माना कि एक एम्पियर करंट आया और कुछ जो करंट है लगभग हाफ एम्पियर करंट कहाँ पे गया, ग्राउंड में चले गया। यानी फेस के, फेस के वायर से एक एम्पियर का करंट आया और आधा एम्पियर करंट कहाँ चले गया, ग्राउंड में चले गया। तो बचा कितना, पॉइंट फाइव एम्पियर। तो जो पॉइंट फाइव एम्पियर करंट है वो वापस कहाँ से जाएगा, वो neutral के वायर से वापस चले जाएगा। तो यहाँ पे neutral के वायर में जो करंट वापस गया वो कितना गया, पॉइंट फाइव एम्पियर। फेज से कितना आया था, एक एम्पियर, और neutral से वापस कितना गया, पॉइंट फाइव एम्पियर। दोबारा से समझिए, इस कंडीशन में, अनबैलेंस कंडीशन में या फिर सेकंड कंडीशन में क्या हुआ, सेकंड कंडीशन में इंसुलेशन फेलियर की वजह से, इंसुलेशन पंचर की वजह से क्या हुआ कि कुछ अमाउंट अर्थ में लीक हो रहा है करंट। तो फेज से अगर हम अज्यूम कर रहे हैं कि एक एम्पेयर करंट फेज से आया, तो हमने ये माना कि जो लीक करंट हो रहा है उसकी वैल्यू है पॉइंट फाइव एम्पेयर, यानी ग्राउंड में पॉइंट फाइव एम्पेयर करंट जा रहा है। तो बचा कितना करंट, बचा करंट पॉइंट फाइव एम्पेयर, है ना। तो अभी हमने थोड़ी देर पहले ही पढ़ा था, केसीएल हमने ये बताया है कि इनकमिंग करंट और बराबर किसके होता है, आउटगोइंग करंट के, राइट। तो फेज से आने वाला करंट किसके बराबर हो गया, यहाँ पे फेज से आने वाला करंट यहाँ पे बराबर हो गया neutral में जाने वाले करंट के और अर्थ में जाने वाले करंट के। ध्यान दीजिएगा RCCB के केस में हमने बैलेंस कंडीशन कब पढ़ी थी, जब फेज और neutral का करंट बराबर थे। पर यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ गई, इस परिस्थिति में फेज और neutral के करंट बराबर नहीं रहे। क्यों? क्योंकि कुछ करंट यहाँ पे अर्थ में भी लीक हो रहा है, और जब भी ऐसा होता है तो अनबैलेंस कंडीशन हो जाती है और RCCB ट्रिप हो जाती है। चलिए जानते हैं कैसे। देखिए यहाँ पे दोबारा से हम लोग थंब रूल लगा के पता कर सकते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी। तो फेज में एक एम्पेयर करंट आ रहा है और इस एक एम्पेयर करंट की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा उस मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, दोबारा से थंब रूल लगाइए तो आप देख सकते हैं कि ये जो डायरेक्शन होगी वो कैसी होगी, क्लॉकवाइज डायरेक्शन होगी, राइट। जबकि neutral में जो करंट जा रहा है वो ऊपर की डायरेक्शन में जा रहा है, करंट की डायरेक्शन अपवर्ड्स है, तो जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो कैसा बनेगा, काउंटर क्लॉकवाइज बनेगा, यानी रिवर्स डायरेक्शन में बनेगा, ठीक है। अब ये दोनों जो मैग्नेटिक फील्ड है वो जब सीटी के कोर के अंदर फ्लो होंगे तो आप समझ ही सकते हैं कि फेज के करंट जो है उसकी वैल्यू एक एम्पेयर है, तो उसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बनेगा वो स्ट्रांग बनेगा, जबकि neutral का जो करंट है उसकी जो करंट की वैल्यू है फेज के कंपैरिजन में कम है, neutral में सिर्फ पॉइंट फाइव एम्पेयर जा रहा है, इसीलिए उसका जो मैग्नेटिक फील्ड है वो वीक होगा। तो जब ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे से इंटरैक्ट करेंगे तो ऐसी परिस्थिति में कुछ मैग्नेटिक फील्ड बच जाएगा, रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड, राइट। इसी मैग्नेटिक फील्ड को हम लोग रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड कह रहे हैं। दोबारा से समझिए, कि फेज का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है, neutral का जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी स्ट्रेंथ कम है, और ये एज ये दोनों मैग्नेटिक फील्ड एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है तो ये एक दूसरे से रिएक्ट करेंगे और कुछ हमारा मैग्नेटिक फील्ड बच जाएगा, जिस मैग्नेटिक फील्ड को रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड कहा जाता है। अब ये जो रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड बचेगा, ये रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड किससे रिएक्ट करेगा? ये रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड रिएक्ट करेगा इस सीटी के ऊपर लपेटी गई सेकेंड वाइंडिंग से। ये जो सीटी के ऊपर दूसरी ये वाइंडिंग लपेटी गई है, यहाँ पे देखिए जो मैंने ग्रीन कलर से इंडिकेट करी है, जब ये रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड इस वाइंडिंग से इंटरैक्ट करता है तो इस वाइंडिंग में भी एक करंट फ्लो करने लग जाएगा। क्यों? क्योंकि हम फैराडेज लॉ जानते ही हैं। फैराडेज लॉ के हिसाब से क्या था कि जब भी एक चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड किसी इलेक्ट्रिकल कंडक्टर को कट करता है तो उस इलेक्ट्रिकल कंडक्टर में ईएमएफ इंड्यूस हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा दोनों एंड से सर्किट कंप्लीट है, इसीलिए हमारे सर्किट में करंट फ्लो करने लग जाएगा। अब ये जो करंट फ्लो कर रहा है, ये करंट भी क्या करेगा, इस कॉइल के आसपास अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा, है ना। हम जानते ही हैं कि किसी भी कॉइल से जब इलेक्ट्रिकल करंट पास करता है तो वो कॉइल क्या बनाती है, अपने आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड बनाती है। तो किसी भी कंडक्टर से अगर आप इलेक्ट्रिकल करंट पास करेंगे तो दो चीज़ें देखने को मिलती है। सबसे पहला, उस कंडक्टर में हीट जनरेट होती है, दूसरा उस कंडक्टर से मैग्नेटिक फील्ड भी बनता है। तो जैसे ही ये जो करंट है, ये करंट इस इन, इस पूरे कॉइल से पास होता है तो ये कॉइल क्या करेगा, एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, ये जो नीचे का स्ट्रक्चर है, ये जो स्ट्रक्चर है किससे बनाया जाता है, ये स्ट्रक्चर बनाया जाता है मैग्नेटिक मटेरियल से, यानी ये परमानेंट मैग्नेट होता है। ये परमानेंट मैग्नेट है और ये परमानेंट मैग्नेट नॉर्मल कंडीशन में इस मूविंग आर्म को क्या करके रखता है, होल्ड करके रखता है, अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रखता है। पर जैसे ही पर जैसे ही पर जैसे ही इस कॉइल में रेजिडुअल मैग्नेटिक फील्ड की वजह से करंट फ्लो होना शुरू हुआ तो इसने अपना एक मैग्नेटिक फील्ड बनाया जो कि परमानेंट मैग्नेट के मैग्नेटिक फील्ड को वीक करता है, और ये जो स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग इस आर्म को खोल देती है, मूविंग आर्म को खोल देती है। और ऐसा करने की वजह से क्या होता है, यहाँ पे आप देखेंगे कि ये जो दो कॉन्टैक्ट्स हैं, ये दोनों कॉन्टैक्ट्स क्या हो जाते हैं, ओपन हो जाते हैं और RCCB ट्रिप हो जाती है। तो इतनी पूरी कहानी में हमें बस क्या याद रखना है, हमें बस याद इतना रखना है कि जब भी बैलेंस कंडीशन होती है, यानी जब भी फेज और neutral का करंट बराबर होते हैं, तब आपकी RCCB ट्रिप नहीं करती है। और जैसे ही कुछ भी अनबैलेंस होगा, जैसे ही फेज और neutral का करंट बराबर नहीं होंगे, ऐसी परिस्थिति में RCCB सेंस करके ट्रिप हो जाती है। सिंपल सा फिनोमेना ये है। दोस्तों एक और चीज़ जो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ, मार्केट में ELCB नाम करके भी एक ब्रेकर आता है, ELCB जिसका फुल फॉर्म होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। तो अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर कह लीजिए या फिर RCCB कह लीजिए, दोनों एक ही डिवाइस हैं। कुछ कंपनियां उसे ELCB के नाम से बेचती हैं और कुछ कंपनियां सेम डिवाइस को RCCB के नाम से बेचती हैं। तो I hope आपको RCCB का वर्किंग प्रिंसिपल क्लियर हुआ होगा कि एक RCCB काम करती कैसे है।
अब हम बात करते हैं RCCB के टाइप्स की। मेनली अगर हम बात करें, RCCB चार टाइप्स में अवेलेबल है। सबसे पहला जो टाइप है वो है टाइप ए सी, फिर टाइप ए, टाइप एफ और टाइप बी। अब ये इनकी वर्किंग के बेसिस पे अलग-अलग टाइप्स रखे गए हैं, कौन सी एप्लीकेशन में हम इनको इस्तेमाल कर रहे हैं, इसीलिए इनके अलग-अलग टाइप्स हैं। जो सबसे ज़्यादा कॉमन है और सबसे इजीली अवेलेबल टाइप है RCCB का वो है टाइप ए सी, और उसके ऊपर आपको इस तरह का एक सिंबल भी देखने को मिलेगा। इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाता है? साइनोसॉइडल ऑल्टरनेटिंग करंट्स के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। यानी जनरल जो हमारे नॉर्मल एप्लीकेशंस हैं, नॉर्मल एप्लीकेशंस में टाइप ए सी ही RCCB का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि वहाँ पे हम लोग साइनोसॉइडल सप्लाई यूज़ कर रहे हैं या एसी करंट यूज़ कर रहे हैं, तो टाइप एसी यानी सिंपल साइनोसॉइडल अल्टरनेटिव करंट्स के लिए जिस RCCB का प्रयोग किया जा रहा है। तो ये नॉर्मल एप्लीकेशंस में अर्थ लीकेज को सेंस करने के लिए बनाई गई है। सेकंड जो टाइप है वो है टाइप ए। ये जो टाइप ए वाली RCCB है इसका इस्तेमाल कहाँ पे किया जाएगा? जहाँ पे हमें साइनोसॉइडल करंट के साथ-साथ पल्सेटिंग डीसी करंट को भी सेंस करना है। यानी कुछ करंट्स, कुछ लोड ऐसे होते हैं जो कि पल्सेटिंग डीसी भी जनरेट करते हैं। एग्जाम्पल के लिए आपका सिंगल फेज के जो भी इलेक्ट्रॉनिक लोड्स हैं, तो वो ये जो इलेक्ट्रॉनिक लोड्स हैं इनके अंदर कई बार डायोड, थायरिस्टर और इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिनके अंदर रेक्टिफायर भी यूज़ किया जाता है। और आप जानते ही हैं कि रेक्टिफायर का इस्तेमाल किसके लिए हम करते हैं? रेक्टिफायर एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक लोड जब हम इस्तेमाल करते हैं अपनी इंस्टॉलेशन में, तो ये जो इलेक्ट्रॉनिक लोड है, तो इन इलेक्ट्रॉनिक लोड्स की वजह से कुछ पल्सेटिंग डीसी करंट्स भी जनरेट हो जाते हैं सिस्टम में। तो अगर इस तरह के हमारे लोड्स हैं तो हमें टाइप ए वाली RCCB का प्रयोग करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि टाइप एसी वाली जो RCCB है हो सकता है आपको न्यूसेंस ट्रिपिंग दे या फिर वो ट्रिपिंग ही ना दे। तो इस तरह इस तो इस चीज़ को एलिमिनेट करने के लिए, अपनी सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए ऐसी एप्लीकेशन जहाँ पे हमने सिंगल फेज के इलेक्ट्रॉनिक लोड्स इस्तेमाल किए हुए हैं या फिर थायरिस्टर या रेक्टिफायर या फिर हमने डायोड या थायरिस्टर बेस्ड रेक्टिफायर्स वगैरह काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल किए हुए हैं, तो वहाँ पे हमें टाइप ए वाली RCCB का प्रयोग करना चाहिए। अब हम पहचानेंगे कैसे कि टाइप ए सी है टाइप ए, आपको उन RCCB के ऊपर इस तरह के सिंबल्स भी देखने को मिलेंगे। फिर तीसरी जो है वो है टाइप एफ। टाइप एफ वाली RCCB के ऊपर आपको इस तरह का कुछ सिंबल देखने को मिलेगा। ये जो आरसीसीबीज है इन्हें स्पेशली डिजाइन किया जाता है ऐसी एप्लीकेशंस के लिए जहां पे single phase variable speed drives का इस्तेमाल किया गया है। यानी जहां ऐसी एप्लीकेशन जहां पे सिंगल फेज वाली वीएफडीज का इस्तेमाल किया जाता है, वहां पे हमें अर्थ लीकेज प्रोटेक्शन के लिए टाइप एफ वाली RCCB का प्रयोग करना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऐसी एप्लीकेशन जहां पे सिंगल फेज की वीएफडीज इस्तेमाल की जा रही है वहां पे कुछ हार्मोनिक्स भी जनरेट होंगे और ये जो हार्मोनिक्स हैं ये हमारे आ, हमारे जो RCCBs हैं उनकी सेंसिंग्स को, उसकी सेंसिंग को इफेक्ट कर सकते हैं। तो इसीलिए, इसीलिए अपनी सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए हमें टाइप एफ वाली RCCB का प्रयोग करना चाहिए, जहाँ पे भी हम लोग सिंगल फेज की वेरिएबल स्पीड ड्राइव्स इस्तेमाल में ला रहे हैं। Washing machine, air conditioner, inverter AC आपने सुने होंगे, ऐसे अप्लायंसेस की अगर हमें प्रोटेक्शन करनी है तो वहाँ पे हमें टाइप एफ वाली RCCB का प्रयोग करना चाहिए। दोस्तों टाइप एफ वाली जो RCCB है इस, इसके डिस्टर्बेंस कैरेक्टरिस्टिक्स जो है इनको थोड़ा सा इन्हांस कर दिया जाता है ताकि ये सर्ज करंट या फिर न्यूसेंस ट्रिपिंग, सर्ज करंट पे न्यूसेंस ट्रिपिंग ना दे, राइट। फिर लास्ट में आती है टाइप बी वाली RCCB. अब ये जो टाइप बी वाली RCCB है एक्चुअली कॉम्बिनेशन है टाइप ए सी, टाइप ए और टाइप एफ। तो आप इस पे देखिए सिंबल तीनों ही टाइप का सिंबल बना हुआ है। तो इस तरह के RCCB जो है इनको हम लोग स्पेशली डिजाइन करते हैं डिटेक्ट करने के लिए। कौन से कौन से करंट्स को डिटेक्ट कर सकती है, साइनोसॉइडल एसी को डिटेक्ट कर सकती है, पल्सेटिंग डीसी को डिटेक्ट कर सकती है और साथ ही साथ कई सारी मल्टीपल फ्रिक्वेंसी यानी हार्मोनिक्स को भी डिटेक्ट कर सकती है। तो ये जो RCCBs है, ये RCCBs 50 हर्ट्ज से लेके 1 किलो हर्ट्ज तक के जो हार्मोनिक्स हैं, उन हार्मोनिक्स की वजह से जो लीकेज करंट हो रहे हैं, इस तरह के लीकेज करंट्स को भी डिटेक्ट करने में कैपेबल होती है। और ये ऐसे लोड्स जहाँ पे हमें थ्री फेज रेक्टिफायर्स यूज़ किए गए हैं या फिर थ्री फेज वीएफडीज वगैरह यूज़ कर गए, किए, कर रखी है, या फिर थ्री फेज इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स हैं कई सारे हमारे, जैसे ईवी चार्जिंग स्टेशन हो गए या सोलर पीवी स्टेशन हैं, तो इन तरह, इस तरह के एप्लीकेशंस में हमें इस स्पेशल टाइप की टाइप बी वाली RCCB का प्रयोग करना पड़ता है। तो इस पूरे वीडियो का अगर हम समरी देखें तो हम ये समझ सकते हैं कि RCCB एक ऐसा डिवाइस है जो कि अर्थ लीकेज से प्रोटेक्शन देता है। तो मैं लिख देता हूँ अर्थ लीकेज से प्रोटेक्शन देता है और साथ ही साथ किसी को बिजली का झटका लग रहा है तो ये शॉक प्रोटेक्शन भी देगा। तो इसीलिए ये जो डिवाइस है ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाता है मानव जान की सुरक्षा के लिए। और हमने क्या सीखा, हमने ये सीखा कि RCCB चार टाइप्स के आते हैं। कौन-कौन से, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो पहला टाइप है टाइप ए सी, सेकंड है टाइप ए, टाइप एफ और टाइप बी, राइट। अब अलग-अलग एप्लीकेशन के हिसाब से अलग-अलग टाइप्स यूज़ किए जाते हैं। अगर आपके जो एप्लीकेशन है, आपके जो लोड है वो लीनियर टाइप ऑफ लोड्स हैं, यानी वो हार्मोनिक जनरेट नहीं करते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक लोड्स नहीं है, तो ऐसी एप्लीकेशन में आप टाइप ए सी वाली RCCB का प्रयोग कर सकते हैं। पर अगर आपकी एप्लीकेशन ऐसी है जहाँ पे कई सारे सिंगल फेज रेक्टिफायर्स यूज़ करे गए हैं या कई सारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट यूज़ किए जाते हैं, मान लीजिए जैसे कंप्यूटर सेंटर है, वहाँ पे बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट यूज़ हुए हैं और वो सारे सिंगल फेज के लोड्स हैं, तो अगर ऐसी एप्लीकेशन है तो वहाँ पे हम लोग कौन सी यूज़ करेंगे, टाइप ए वाली RCCB का प्रयोग किया जाएगा। थर्ड हमने देखा टाइप एफ। टाइप एफ वाली RCCB का प्रयोग कहाँ करा जाता है, जहाँ पे single phase frequency converters use किए जाते हैं, या ऐसी एप्लीकेशन है जहाँ पे बहुत सारे इस तरह के इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट लगे हैं जो कि फ्रिक्वेंसी को वेरी करते हैं, जैसे कि इन्वर्टर एसी है या फिर आजकल के ऑटोमेटिक वीएफडी, ऑटोमेटिक हमारे वॉशिंग मशीन्स आ रहे हैं, तो ऐसी एप्लीकेशंस में हम लोग टाइप एफ वाली RCCB का प्रयोग करेंगे। और फाइनली अगर आपकी इंस्टॉलेशन में थ्री फेज रेक्टिफायर्स का इस्तेमाल किया गया है या फिर थ्री फेज वीएफडीज का इस्तेमाल किया गया है तो ऐसी इंस्टॉलेशंस में हम लोग टाइप बी वाली RCCB का प्रयोग करेंगे। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, उसके लिए माफ़ी चाहूँगा, पर ये जो टॉपिक है ये काफ़ी बड़ा टॉपिक था और सारे पॉइंट्स को कवर करने के लिए इसको थोड़ा सा लंबा बनाना पड़ा। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।